नमस्कार, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं NewsClick का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। हिसार किसानों की बड़ी जीत, प्रशासन ने बिना शर्त मांगी माफी, सभी मुकदमे होंगे वापस। कोविड नाइन्टीन, कोल्हापुरी चप्पलें बनाने वाले लॉकडाउन से गहरे संकट में, कई संक्रमित। हिमाचल प्रदेश टनल हादसा, चार मजदूरों की मौत का जिम्मेदार कौन? चरमपंथी यहूदी सेटलर गाजा युद्ध विराम के कुछ दिनों बाद अल अक्सा में घुसे। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में करीब डेढ़ महीने बाद दो लाख से कम नए मामले दर्ज किए गए। सोमवार यानी चौबीस चौबीस मई को हरियाणा के हिसार में एक बार फिर किसान और सरकार आमने सामने थे। हरियाणा सरकार द्वारा किसानों पर किए गए अत्याचार के खिलाफ हजारों की संख्या में किसान हिसार में एकजुट हुए। कल यानी रविवार से ही हरियाणा सरकार ने पुलिस बल व आरएएफ के जरिए किसानों को डराना चाहा और पूरे हिसार की किलाबंदी की थी। खबरों के मुताबिक सरकार ने भारी पुलिस बल के अतिरिक्त पैंतीस से अधिक रैपिड एक्शन की टीम को तैनात किया था, परंतु किसानों के हौसले बुलंद थे और वे हजारों की संख्या में ट्रैक्टरों, कार, जीप, ट्रकों के जरिए हिसार पहुंचे। ये किसान हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर पर केस दर्ज करने और किसानों पर हिंसक हमला करने वाले पुलिस कर्मियों के खिलाफ केस दर्ज करने और किसानों पर दर्ज मुकदमे वापस लेने की मांग कर रहे थे। इन किसानों ने इन मांगों को लेकर हिसार में अधिकारियों पर घेराव किया। किसान और प्रशासन के बातचीत के बाद युवा किसान नेता और अखिल भारतीय किसान सभा के हरियाणा राज्य के सचिव सुमित सिंह ने NewsClick से बात करते हुए बताया कि अधिकारियों ने हमें आश्वासन दिया है कि सोलह मई को विरोध के संबंध में दर्ज सभी मामले वापस ले लिए जाएंगे। इसी तरह वे किसान आंदोलन से जुड़े पहले के मामलों को वापस लेने पर भी सहमत हुए। उन्होंने अलग-अलग अदालतों में क्लोजर रिपोर्ट दाखिल करने के लिए हमसे एक महीने का समय मांगा है। एक ठेठ सरकारी कार्यालय के बाहर एक दुकान चलाना यकीनन एक फेरी वालों के लिए भोजन सुनिश्चित करने का एक अचूक तरीका है, जो हफ्ते भर तक चलने वाले भारी चहल-पहल की आहट के बीच रहते हैं। ऐसे ही किसी सरकारी ऑफिस के आसपास तपती दोपहरी में भी खुले आकाश के नीचे बैठ मोची मिल जाते हैं, जो इन दफ्तरों में काम करने वाले सभी बाबुओं के जूते मामूली पैसे में चमकाते रहते हैं। सुभाष हुडले, जो कि इकतालीस वर्षीय हैं, ऐसे ही एक मोची हैं जो महाराष्ट्र के कोल्हापुर में रीजनल ट्रांसपोर्ट ऑफिस के पास बैठते हैं। वे खास तौर पर प्रसिद्ध कोल्हापुरी चप्पलें बनाते हैं।
हुडले ने कहा कि वे इस शिल्प को चुटकियों में छोड़ देंगे क्योंकि यह काम बेहद मुश्किलों से भरा है। मुझे बढ़िया आमदनी वाला कोई विकल्प दीजिए, मुझे इस दुकान को बंद करने में कोई दिक्कत नहीं है, उन्होंने कहा। आमतौर पर भीड़ भाड़ रहने वाला आरटीओ की यह लेन हफ्ते के आखिरी दिनों में एक भूतहा शहर जैसे लगती है। कोई विक्रेता नहीं, कोई खरीदार नहीं, कोई अफसर नहीं और कोई मोची नहीं। लेकिन हम जिस समय में रह रहे हैं वह सामान्य नहीं है। पिछले साल कोविड नाइन्टीन के दौरान महीनों तक चले लॉकडाउन के कुछ महीनों बाद में समूचा नगर फिर से एक भूतहा शहर में तब्दील हो गया और हुडले जैसे चप्पल बनाने वालों ने अपनी दुकानें एक बार फिर से बंद कर दी हैं। कोल्हापुर जिले में मृत्यु दर तीन दशमलव दो फीसदी है, जो राज्य में सबसे अधिक है। इसमें सबसे चिंता करने वाली बात है वह यह है कि पिछले महीने की तुलना में इक्कीस मई तक मात्र दस दिनों में ही जिले में एक हज़ार लोगों की मौत हो गई। तात्पर्य यह है कि इक्कीस मई तक मरने वालों की तादाद तीन हज़ार पचपन थी, जबकि ग्यारह मई तक कुल दो हज़ार ग्यारह लोगों की मौत हुई थी। यह महत्वपूर्ण है कि कोरोना वायरस से जिले में पहली मौत पाँच मई दो हज़ार बीस को हुई थी और पंद्रह सितंबर तक यह आंकड़ा एक हज़ार अठारह को पार कर गया था। जिले में फिलहाल चौदह हज़ार चार सौ छह सक्रिय मामले हैं, जबकि महामारी से अभी तक कुल छियानवे हज़ार चार सौ बानवे लोग पीड़ित हो चुके हैं। हालांकि ये केवल सरकारी आंकड़े हैं। कुछ जन स्वास्थ्य विशेषज्ञों का विश्वास है कि पूरे देश में कोरोना वायरस से मरने वालों की तादाद कहीं ज्यादा है। हमारी तीसरी खबर में हम बात करेंगे हिमाचल प्रदेश में, जहां एक बार फिर से टनल निर्माण के दौरान काम करने वाले चार मजदूरों की जान चली गई। यह हिमाचल के जिला कुल्लू की गरसा घाटी स्थित मनिहार नामक जगह के पास पंचा नाला में बन रही एनएचपीसी चरण की दो की डायवर्जन टनल धंसने से हुआ। इस हादसे में एक कामगार घायल भी हो गया था, जबकि एक अन्य को सुरक्षित बचा लिया गया। इस घटना के बाद प्रशासन हरकत में आया और उसने तत्काल घटनास्थल का दौर किया, परंतु सवाल यही उठता है कि वहां सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम क्यों नहीं थे, क्योंकि इससे पहले भी कई मजदूरों की दर्दनाक मौत हो चुकी है। लेकिन हर बार सरकार जांच का दावा करती है, लेकिन कुछ होता नहीं दिखता। इस हादसे में मरने वालों की पहचान पहली गरसा के निवासी अमरचंद, सिरमौर के निवासी कुलदीप, दार्जिलिंग के रहने वाले नवीन और नेपाल के बबलू बताए गए हैं। मजदूर नेताओं का कहना है कि इस तरह की घटनाएं सुरक्षा के अभाव में हो रही है। कंपनियां और उसके ठेकेदार अपने मुनाफों के लिए कामगारों की बलि चढ़ाते रहते हैं और प्रशासन भी आंखें मूंदता देखता रहता है। गाजा पर अपने विनाशकारी हमले को समाप्त करने के लिए संघर्ष विराम के लिए सहमत होने के कुछ ही दिनों बाद इजरायल एक बार फिर से अपने पुराने तरीकों में वापस आ गया है। चरमपंथी जेविश सेटलर के बड़े समूह अवैध रूप से 23 मई 2021 को रविवार को पूर्वी यरूशलेम के कब्जे वाले अल अक्सा मस्जिद परिसर में घुस गए। इजरायली पुलिस के संरक्षण में और इजरायल के विशेष बलों के साथ फिलिस्तीनी मुस्लिम को भड़काने के लिए लगभग 125 सेटलर मस्जिद परिसर में प्रवेश कर गए।
इजराइल सुरक्षा बलों ने कथित तौर पर सेटलर को जाने के लिए हमला किया और फिलिस्तीनियों के एरिया को खाली करवाया। सुरक्षा बलों ने अल-अक्सा मस्जिद के गार्ड फादी अयान और इस्लामिक वक्फ काउंसिल के सदस्य अली वजूज सहित छह फिलिस्तीनियों को भी गिरफ्तार कर लिया। सेटलर के प्रवेश के बाद इजरायली सुरक्षा बलों ने फिलिस्तीनी नामजियों को पर गंभीर प्रतिबंध लगाते हुए 45 वर्ष से अधिक उम्र के किसी भी व्यक्ति के मस्जिद में प्रवेश पर रोक लगा दी है। अल-अक्सा के अंदर सेटलर का प्रवेश जॉर्डन और इजराइल के बीच समझौतों का उल्लंघन करता है। और आखिर में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज मंगलवार यानी 25 मई को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में करीब डेढ़ महीने बाद दो लाख से कम यानी एक लाख छियानवे हजार चार सौ सत्ताईस नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से आज 3,511 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित तीन लाख छब्बीस हजार आठ सौ पचास मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में एक लाख तैंतीस हजार नौ सौ चौंतीस मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना मामलों की संख्या बढ़कर दो करोड़ उनहत्तर लाख अड़तालीस हजार आठ सौ चौहत्तर हो गई है, जिनमें से अब तक तीन लाख सात हजार दो सौ इकतीस लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना पीड़ित नवासी दशमलव दो छह फीसदी यानी दो करोड़ चालीस लाख चौवन हजार आठ सौ इकसठ मरीजों को ठीक किया जा चुका है। इसी के साथ देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर नौ दशमलव पाँच नौ फीसदी यानी पच्चीस लाख छियासी हजार सात सौ बयासी हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की उन्नीस करोड़ पचासी लाख अड़तीस हजार नौ सौ निन्यानवे डोज दी जा चुकी है, जिनमें से चौबीस लाख तीस हजार दो सौ छत्तीस वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आईसीएमआर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार कोरोना के तैंतीस करोड़ पच्चीस लाख चौरानवे हजार एक सौ छिहत्तर सैंपलों की जांच की जा चुकी है, जिनमें से बीस लाख अंठावन हजार एक सौ बारह सैंपलों की जांच पिछले 24 घंटों में हुई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। NewsClick के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया के अन्य खबरों के लिए हमारे हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करें। NewsClick देखने के लिए शुक्रिया।